Hello students, how are you? Today our topic is our food. In this topic we are going to learn about importance of food, sources of food, type of meals, good food habit. इस टॉपिक में आज हम क्या पढ़ेंगे? हमें भोजन की ज़रूरत क्यों है, सोर्सेज ऑफ food, हमें भोजन कहाँ से मिलता है, हम दिन में कितनी बार भोजन करते हैं, टाइप्स ऑफ मील और भोजन संबंधी अच्छी आदतें कौन सी हैं। Why do we need food? Food is the basic need of all living being on the earth. We all need food because it helps us to grow, give us energy to work and play, help us to stay healthy. अब हमें भोजन की ज़रूरत क्यों होती है? कहते हैं इस धरती पर जितने भी लोग हैं, जितने भी जीवित प्राणी हैं, जो सांस लेते हैं, उन सबको भोजन की ज़रूरत होती है। चाहे वो मनुष्य है, चाहे वो जानवर है, चाहे वो पक्षी है, चाहे वो पेड़ पौधे। पेड़ पौधे भी अपना भोजन करते हैं, वो ज़मीन से लेते हैं, मिट्टी पानी लेते हैं, मिट्टी से अपने पौष्टिक तत्व लेते हैं, पानी लेते हैं और हमें भोजन देते हैं। तो जितने भी लिविंग थिंग्स हैं उन सबको क्या है, भोजन की ज़रूरत होती है। अब क्यों ज़रूरत होती है भोजन, क्यों भोजन की ज़रूरत क्यों होती है? Because it help us to grow, यह हमारी बढ़ने में मदद करता है। ग्रो मीन्स होता है बढ़ना। Give us energy to work and play, और ये हमें काम करने की और खेलने की शक्ति देता है। एनर्जी होता है शक्ति, ऊर्जा भी बोलते हैं। Help us to stay healthy, और हमें स्वस्थ रखता है। तो अगर आपको अगर भोजन ना मिले एक टाइम तो आपकी हालत क्या हो जाएगी? मम्मा खाना लेट कर देती है, लंच बॉक्स लेट से आता है या नहीं आता, तो मैडम बहुत भूख लगी हमसे काम नहीं हो रहा है। तो क्यों नहीं होता? क्योंकि जो भोजन है वो हमें एनर्जी देता है। ठीक है, पेट में खाना जाता है, हमें एनर्जी मिलती है और हम अपना वर्क अच्छे से कर लेते हैं। तो इसलिए हमें भोजन की ज़रूरत क्यों होती है? Because it help us to grow, give us energy to work and play. Sources of food. अब सोर्सेज ऑफ food मीन्स हमें भोजन कहाँ से मिलता है? We get food from plants and animals. हमें कहाँ से मिलते हैं? दो जगह हैं, plants and animal. Most of our food come from plants. ज़्यादातर हमारा भोजन कहाँ से आता है? प्लांट्स, पेड़ पौधों से। We also get food grain from plants like wheat, rice and maize. कहता है हमें food ग्रेन यानी अनाज भी हमें कहाँ से मिलता है? प्लांट से मिलता है, जिसमें आ गया गेहूँ है, चावल और मक्का एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें और हैं। तो food from animals, We get meat, milk and egg from animals. हमें एनिमल से क्या मिलता है? मीट, मांस, मिल्क, दूध, एग, अंडा। We make butter, cheese, ghee and ice cream from milk. हम मिल्क से क्या क्या बनाते हैं? मक्खन, चीज़, पनीर होता है, घी घी और आइसक्रीम बनाते हैं। तो इस प्रकार के सोर्सेज ऑफ food हमारे पास कितने हैं? टू, प्लांट्स एंड सेकंड है एनिमल्स। प्लांट्स में हमें फ्रूट्स, वेजिटेबल, food grains में जैसे अनाज, गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, पल्सेस एक्सेट्रा, ये सब हमें कहाँ से मिलते हैं? प्लांट से। और एनिमल से हमें क्या मिल जाता है? Meat, milk and egg. Types of meal. We eat three times in a day. हम दिन में तीन बार खाते हैं। The first day of the meal is called breakfast. We take breakfast in the morning. हम सुबह जो खाना खाते हैं उसको क्या कहते हैं? Breakfast. We take lunch in the afternoon. हम आफ्टरनून यानी कि दोपहर में क्या करते हैं? दोपहर में जो भोजन करते हैं उसको क्या कहते हैं? Lunch. We take dinner at the night. और रात में जो हम भोजन करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? डिनर कहते हैं। तो थ्री टाइप्स हो गए। जो सुबह खाना खाते हैं उसे क्या कहते हैं? ब्रेकफास्ट। दोपहर में जो हम खाना खाते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? लंच। और रात में जो हम खाना खाते हैं उसे क्या बोलते हैं? डिनर। गुड food habits. अब हमें भोजन की कौन सी अच्छी आदतें रखनी है? Wash your hands before and after every meal. खाना खाने से पहले और बाद में हमें अपने हाथ धोने चाहिए। ईट स्लोली, धीरे धीरे खाना चाहिए। च्यू the food well, खाने को चबा चबा कर खाना चाहिए, निगलना नहीं एक साथ। We must have our meal at fix time. हमें अपना भोजन एक फिक्स समय पर करना चाहिए। तो ये सब अच्छी आदतें आपने भी अपनानी है। खाना खाने से पहले जब भी आप कोई चीज़ खाते हो और खाने के बाद हमेशा आपने अपने हैंड वॉश करने हैं और आराम से खाना, जल्दी जल्दी नहीं खाना, चबा चबा के खाना है। और तीसरा, एक फिक्स टाइम पे, एक टाइम क्या बियार एक से दूसरे के बीच खाने के गैप में आप कोई भी चीज़ नहीं खाओगे। Okay, now answer the following question. अब आपको इन क्वेश्चनों के आंसर देने हैं और अपनी नोटबुक में राइट डाउन करने हैं। Why do we eat food? हम भोजन क्यों करते हैं? The meal that we take in the morning is called. जो भोजन हम सुबह करते हैं उसे क्या कहते हैं? We make butter from. हम मक्खन किससे बनाते हैं? We have lunch in the dash. हम लंच कब करते हैं? Okay, thank you and have a nice day.